हेलो फ्रेंड्स, आज हम ये बात करेंगे कि Yamaha PSR I500 और Yamaha PSR E473 keyboard में क्या डिफरेंसेस हैं और क्या सिमिलरिटीज़ हैं और कौन सा कीबोर्ड हमें परचेस करना चाहिए। एक्चुअली हम अगर बात करें तो दोनों ही कीबोर्ड बिगनर्स के लिए बेटर हैं, बट फिर भी कुछ स्लाइटली डिफरेंसेस हैं जिनकी हम यहाँ बात करेंगे। So that before purchasing you must know what are the real differences and for which keyboard you should go for. So start करते हैं। अगर आप देखिए यहाँ पे, तो अगर हम फिजिकल अपीयरेंस की बात करें तो पहले मैं आपको बात करता हूँ I500 की बात करते हैं। तो इसका ये कुछ लेआउट है और ऐसे ही आपका E473 का भी ये लेआउट है। तो अगर हम फिजिकल अपीयरेंस की बात करें तो look and feel almost same दिखता है, बट फिर भी there are differences. क्या डिफरेंसेस हैं उसकी बात करते हैं हम। अगर आप देखिए तो ये जो यामाहा का I500 है, so I series stand for the Indian series, fine. जितने भी आई सीरीज के कीबोर्ड हैं, I four two three, I four five five, I four hundred, I five hundred and all, so that those keyboards are meant for the Indian version, that means Indian edition के कीबोर्ड्स हैं बेसिकली वो। और ये जो हमारी सीरीज है PSR E43, this is basically what I believe E stands for the entertainment series. तो ये जो कीबोर्ड्स होते हैं आपके three seven three, four six three and four seven three, four five three and all, these is these are the for the entertainment purpose. तो ये आपको देखना चाहिए कि अगर आप इंडियन वर्जन पसंद करते हैं तो आपको आई सीरीज़ पे जाना चाहिए, और अगर आपको एंटरटेनमेंट सीरीज़ चाहिए तो आपको ई सीरीज़ पे जाना चाहिए। ई का मतलब जितना मैं समझता हूँ कि यहाँ पर एंटरटेनमेंट होगा, otherwise I need to confirm also. Second चीज़ की अगर बात करें, जैसे मैंने आपको पहले ही बोला हुआ है कि अगर हम यहाँ बात करें, ये आई सीरीज़ की बात करें तो आई सीरीज़ में आपको यहाँ पर since it's a Indian edition, तो यहाँ पर आपको इंडियन वॉइसेस और स्टाइल्स ज़्यादा मिलती हैं। That means इसमें अराउंड फोर्टी इंडियन वॉइसेज हैं और फिफ्टी इंडियन स्टाइल्स हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं इंडियन वॉइसेस की बात करें तो from zero zero one two zero four zero, तो फोर्टी यहाँ पर इंडियन वॉइसेज हैं। और स्टाइल्स की बात करें तो यहाँ पर from zero zero one two zero five zero आपके पास यहाँ पर फिफ्टी आपके पास इंडियन स्टाइल्स हैं। और अगर यहाँ इस कीबोर्ड की बात करें तो उसमें भी आपको कुछ इंडियन वॉइसेज और इंडियन स्टाइल्स मिलती हैं, बट बहुत कम मिलती हैं। ई सीरीज़ में आपके पास अराउंड आपको टेन टू फिफ्टीन वॉइसेज मिलेंगी और आपको अराउंड टेन इंडियन स्टाइल्स मिलेंगी। फाइन, तो ये आपको देखना पड़ेगा कि आई सीरीज़ में आपको ज़्यादा मिलता है। ठीक है, सेकंड, अगर हम फीचर की बात करें तो अगर हम बात करें तो कनेक्टिविटी की बात करें तो दोनों ही कीबोर्ड में हमको यहाँ पर पीछे पेन ड्राइव की कनेक्टिविटी मिलती है और हम सस्टेन पैडल भी लगा सकते हैं, प्लस मिडी पोर्ट भी मिलता है मिडी कनेक्टिविटी के लिए। सो, लेकिन एक यहाँ पर एक मेजर डिफरेंस है। वो डिफरेंस यहाँ पर यह है कि आपके पास जो आपका I500 Keyboard है इसमें आपको माइक्रोफोन की कनेक्टिविटी नहीं मिलती। That means आप माइक्रोफोन को इनपुट नहीं कर सकते, जो बहुत ही नेसेसरी फंक्शन है अगर आप खुद प्ले करके परफॉर्म करते हैं या खुद प्ले करके आप रियाज करना चाहते हैं या खुद प्ले करके आप गाना गाना चाहते हैं तो I500 में आपको माइक्रोफोन की कनेक्टिविटी नहीं मिलती है, जबकि E473 में आपको माइक्रोफोन की कनेक्टिविटी मिलती है। तो ये बहुत ही एक ज़रूरी फंक्शन है। अब जैसा मैंने आपको बताया कि ये जो I500 Keyboard है, this is for the Indian version, तो उसमें एक बहुत ही अच्छी चीज़ दी हुई है। यहाँ पे आपको तबला और तानपुरा के फंक्शन दिए हुए हैं जो E473 में नहीं है। तबला तानपुरा के फंक्शन दिए हुए हैं प्रैक्टिस करने के लिए, और ये इसकी यहाँ पे लिस्ट भी है रियाज की, तो आप यहाँ पर इसमें रियाज आसानी से कर सकते हैं। और ये फीचर आपका E473 में नहीं है। वैसे ही E473 में यहाँ पे एक स्पेशल फंक्शन दिया है जिसका नाम है ग्रूव क्रिएटर। ग्रूव क्रिएटर के थ्रू आप म्यूज़िक के पैटर्न्स क्रिएट कर सकते हैं और उसको आप डीजे स्टाइल में प्ले कर सकते हैं। वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। इसके बाद अगर हम बात करें, एक मेन फीचर की बात करें सैम्पलिंग की, तो सैम्पलिंग की फंक्शनलिटी दोनों ही कीबोर्ड में दे रखी हुई है। ये देखिए यहाँ पे आपको क्विक सैम्पलिंग का फंक्शन है, क्विक सैम्पलिंग का बटन दिया हुआ है। लेकिन और यही चीज़ आपकी यहाँ पर E473 में भी क्विक सैम्पलिंग दी हुई है, लेकिन यहाँ पर E473 में एक अच्छी चीज़ क्या है कि यहाँ पर क्विक सैम्पलिंग के लिए आपको चार सेपरेट पैड दिए गए हैं और जिसको लूप में प्ले करने के लिए भी एक सेपरेट बटन दिया हुआ है और स्टॉप करने के लिए भी। जबकि इस कीबोर्ड में I500 में क्या है, सैम्पलिंग तो अवेलेबल है, बट यहाँ पर सैम्पलिंग के लिए आपके पास डेडिकेटेड पैड्स नहीं दिए हुए हैं। सैम्पलिंग के लिए आपको लास्ट जो थर्टीन कीज़ हैं, this one I am talking about, this last जो थर्टीन कीज़ दी हुई हैं उसमें ही आपको असाइन करना पड़ता है और उसके थ्रू ही आपको लूप में प्ले करना पड़ता है, इधर वन शॉट और लूप। बट यहाँ पर क्या है, E473 में आपके पास सेपरेट डेडिकेटेड फोर पैड्स दिए हुए हैं जिसके थ्रू आप सैम्पलिंग कर सकते हैं और लूप वन शॉट कर सकते हैं या लूप में कर सकते हैं। लूप के लिए एक सेपरेट बटन दिया हुआ है। उसके बाद अगर हम कुछ और कॉमन फीचर कॉमन फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर भी आपके पास E473 में रजिस्ट्रेशन मेमोरी के चार पैड दिए हुए हैं और यहाँ पर I500 में भी रजिस्ट्रेशन मेमोरी के लिए चार पैड दिए हुए हैं। ठीक है, ट्रैक कंट्रोल यहाँ पे दिया हुआ है E473 में, जिसके थ्रू आप ड्रम पार्ट को, बास पार्ट को, chord one, chord two, pad and phrases part को ऑन या ऑफ कर सकते हैं, एडमिन म्यूट कर सकते हैं। और सेम फंक्शन यहाँ भी दिया हुआ है आपका I500 में, यहाँ पर भी आप ट्रैक कंट्रोल कर सकते हैं और रेस्पेक्टिव पार्ट्स को like drum part, bass part, chord one, chord two, pad and phrases part को म्यूट या अनम्यूट कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर सिंस इसमें आपका रियाज फंक्शन दिया हुआ था तो इसमें आप जो है तबला तानपुरा फंक्शंस को भी एडजस्ट कर सकते हैं।
ठीक है। उसके बाद अगर हम स्टाइल कंट्रोल की बात करें तो दोनों कीबोर्ड में ऑलमोस्ट सेम स्टाइल कंट्रोल दिए हुए हैं, ये I500 में और ये आपका E473 में। फाइन। अब जैसा कि आपसे मैं सॉरी मैं भूल गया था, मैं सैम्पलिंग की आपसे बात कर रहा था, दोनों ही कीबोर्ड में सैम्पलिंग दी हुई है बट फिर भी डिफरेंसेस है। पहला डिफरेंस मैंने आपको बोला कि I500 में क्या है, सैम्पलिंग के लिए आपके पास फाइव सेपरेट पैड दिए हुए हैं, सॉरी फोर सेपरेट पैड दिए हुए हैं, और इसमें सैम्पलिंग को आप कीज़ पे असाइन करना पड़ता है। लेकिन I500 में एक ड्रॉबैक है, यहाँ पर सैम्पलिंग सिर्फ आप ऑक्सीजन से कर सकते हैं, दैट मीन्स मोबाइल के थ्रू या किसी एक्सटर्नल साउंड सोर्स के थ्रू आप प्ले करके इसमें सैम्पलिंग रिकॉर्ड कर सकते हैं। लेकिन E473 में सैम्पलिंग करने के थ्री वेज हैं, that means there are three ways, तीन तरीके से आप सैम्पलिंग कर सकते हैं, आइदर ऑक्सीजन के थ्रू और आप जो है माइक्रोफोन के थ्रू, या फिर आप पेन ड्राइव में भी सैंपल कॉपी करके डायरेक्टली पेन ड्राइव से सैम्पल्स को पैड में इंपोर्ट कर सकते हैं। तो ये फीचर आपका I500 में नहीं है। I500 में सिर्फ आप ऑक्सीजन से सैंपल को प्ले करके असाइन कर सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं, जबकि यहाँ पर आप ऑक्सीजन से, माइक्रोफोन से और as well as pen drive से भी सैम्पल्स को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये बहुत ही स्पेशल फीचर है ये। उसके बाद अगर हम बाकी फीचर्स की बात करें तो ऑलमोस्ट ऑल फीचर सेम है। यहाँ पर ही आपके पास दो असाइनेबल नॉब दी हुई हैं E473 में, और आपके पास यहाँ पर भी I500 में भी आपके पास दो असाइनेबल नॉब दी हुई हैं। ठीक है, बाकी ऑलमोस्ट फंक्शन सब आपके सेम ही हैं, बट एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, यहाँ पर आपके पास E473 में दो स्पेशल फीचर दिए हुए हैं। एक आपका बटन दिया हुआ है फॉर द आर्टिकुलेशन वॉइसेस के लिए, दैट मीन्स आर्टिकुलेशन के लिए। कुछ वॉइसेज यहाँ पर ऐसी दी हुई हैं जिनको जब आप आर्टिकुलेशन बटन के साथ प्रेस करते हैं तो वो डिफरेंटली बिहेव करती है, दैट मीन्स डिफरेंट टोन को प्रोड्यूस करती हैं, जो फीचर आपका ई I500 में नहीं है। उसके अलावा E473 में एक और अच्छा फीचर दिया हुआ है मोशन इफेक्ट का, जिसको आप बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं और you can play like a DJ. तो ये फीचर भी आपका I500 में नहीं है। उसके बाद अगर हम स्पीकर सिस्टम की बात करते हैं तो दोनों ही कीबोर्ड में ऑलमोस्ट सेम टाइप के स्पीकर हैं, दोनों ही कीबोर्ड में सिक्स सिक्स वॉट के स्पीकर्स हैं। लेकिन जो आपका E473 है इसमें एक मेगा बूस्ट फंक्शन दिया हुआ है। सो फ्रेंड्स, अगर फाइनली हम कंक्लूजन की बात करें तो दोनों ही keyboard as an entry level, as an for a beginner के लिए अच्छे कीबोर्ड हैं। फिर भी अगर आपको डिसीजन लेना हो कि which keyboard you should buy, अगर आपको इंडियन वर्जन चाहिए, इंडियन स्टाइल्स चाहिए, इंडियन टोन्स चाहिए और रियाज के लिए चाहिए तो आपको I500 पे जाना चाहिए। और अगर आपको वेस्टर्न टोन्स पसंद हैं, मोशन इफेक्ट, डीजे स्टाइल अगर पसंद है आपको, तो आपको E473 पे जाना चाहिए। बट दोनों ही कीबोर्ड गुड हैं। फाइनल डिसीजन आपका ही है। So friends, this is all about the comparison. Thanks for watching.